अलो फ्रेंज में होने के बोड़ आप देख रहें एमसेटे यूटूब चैनल तो फ्रेंज इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा एक्सेस में किस्ता से स्टुडेंट एसन में डाटबेस क्रियाट कर सकते हो जो मैं आपको इस वीडियो में डिटेल्स आप लोग के साथ सेयर कर गोंगा तब तरह मेरा ये वीडियो एंट तक देखते रहें तो फ्रेंज सबसे पहले आपको ये इंग्रोड स्टेबल स्टुडेंट स्टुडेंट क्लास और ये एसलमेंट टेबू स्क्राट करा होगा फास्ट स्टुडेंट स्टेबल इंकूर्स फील आप यहां पर द एक स्टुडेंट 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 स् कि अग्रेंट क्लास टेबूल इंकुर्स फील्ड आप यहां पे देख जेते हो तो इस तरह से क्लास टेबूल के इंकुर्स फील्ड करना है फार्स्ट क्लास आईडी क्लास नेम डिपर्मेंट आईडी सेक्ष्ण नमबर इंस्ट्रक्टर ताम्स यूनिट यह लोकेशन देश और नोट्स फेल्ड को एंटर करना है जो मैं अल्ड़ी हाँ पर एंटर करके राखा है तो आपको यह क्लास टेबल में स्थाह से यह डिटेल्स इंकलोट्स फिल्ड एट करना है नेक्स्ट टाम्स डिफोल्ट फेलू में टाइम फंक्शन एंटर किया नेक्स्ट गो टू एट्सनमें टेबूल इंक्लोष फील्ड आप यह नपे दिख सेखते हो चुमने अलड़ी टेख संवीन है इंकुर्ष फिल्ट एसंविन आई इसमाने इसमें दिस्रेप्शेंट रहें नेक्स्ट क्लास ऐड़ी जो मैं क्लास टूंके साथ इसेश्न क्लेट के अधकका पर ए anos no data type select cure percent upgrade devil field property setting which is double format first and decimal plays auto or gmy default value enter care less than 1 2 then you must enter less than 100 percent number next way maximum points double field property shape width as single और यह default value validation rule मैंने enter किया है तो इसता से यह table includes field property setting और यह include field enter करना है तो friend next अभी इस table को close करके relationship करोंगा click database tool click relationship इसके बाद सारे table को एक साथ select करने के लिए control प्रेस कंट्रोले और select all click add next friend अभी relationship create करेंगे तो friend सबसे पेले relationship create करेंगे assignment or class table assignment or class table relationship create करने के लिए class id field को ट्रक करना होगा तो पहले go to assignment table class id field को ट्रक करेंगे to the class table class id field इसके बाद सारे option को टिक करना है next join tab select one click create तो यह table relationship create हो गया next friend अभी students or student and class table relationship करने के लिए student id field को ट्रक करना है इसके बाद सारे option को select करना है join tab select okay click create तो यह table भी relationship relationship create हो गया अभी फ्रेंट क्लास और इस्टुडेंट क्लास टेबूल relationship create करने के लिए class id field को ट्रक करना होगा पहले student and classes table को लेप साइट कुला में मूफ करना है तो मैंने मूफ कर दिया next फी ट्रक करेंगे class id field to the field class id प्राम की field class table सारे option को select करना है इसके बाद joint tab select one click create तो फ्रेंट अभी फाइडली चाव टेबल को मैंने relationship create किया है next friend अभी इस relationship को सेप करेंगे click close then click yes to set chance next friend अभी student and class table field property setting करेंगे go to student id field क्योंकि मैं student id field say table student id field relationship create किया तो अभी student id row source query builder table student table select करेंगे नेक्स्ट गो तो रिलेशन्शिप आप यहां पर दिक से तो युक्कि में student और student classes table को relationship create किया वीद student id तो इसलिए student id field combo look up display control select करेंगे combo box इसके बाद select process property setting query builder select student table click add click cross next अभी student table से student id प्रायमी की फिल को फिलिस्ट में आड़ करना है उसके बात फास्ट नेम और लास्ट नेम एकसाथ डिस्प्रेय करने के लिए code यूज़ करेंगे पेले इसके बाद press और enter colon next अभी फास्ट नेम एकसाथ डिस्प्लेय करने के लिए ये code यूज़ करना है पेले फास्ट नेम फिल को एड़ करना है उसके बाद enter and symbol next enter double quotation next comma space डिस्प्लेय करने के लिए इसके बाद फिर से enter quotation next enter symbol next type last name fill अभी फिरेंट शोट असंदिंग स्लेट करेंगे स्लेक्ट असंदिंग नेक्स अभी इसक्वारी विल्टर को क्रोज करके सेप करेंगे पेले इसका फ्यू डिस्प्लेय कर लेते हैं तू दिख सकते हो इस्ता सी ये फ्यू रिजाल डिस्प्लेय हो जाता है next friend अभी इसक्वारी विल्टर को सेप करेंगे click close then click yes to set change next friend abhi resource select distinct row tap करेंगे to then up selected column list include display the executive type select next distinct row next friend abhi field property setting पहले इसका फ्यू डिस्प्लेय कर लेते हैं तू देख सेक्तों फ्रेंड इस्ता से ये फ्यू स्लेक्टेट लिस्ट डिस्प्लेय हो जाता है next friend abhi field property setting column setting white setting और ये column heads number add करेंगे पहले setting करेंगे bound column same रखना है पहले tap करेंगे one bound column next column counts tap करना है two column heads no or a column whites tap करेंगे 0 colon 2 next list row 16 इसके बात list white tap करेंगे two point limit to list yes abhi friend is table ko save करेंगे click close then click yes to acceptance next friend abhi class table open करना है next sorry next open students details to then a fix it students details record relationship students and class table details class ID और ये great field next open assignment table sorry class table next open class table a different class table में some details class name add करिंगे first class name suppose many बैक्प्टर आक्प्रेंगे की दिपार्मेंट सेक्ष्ट्यों इनिस्ट्रेक्ष्ट्चों अन्टरा के उसके बाद रिलेशन्शिप आप यह पे देख से तो टो लास एन इस्टूदेंस टेबुल डिलेशनशिफ क्लास अडि शेम डिटेल्स डिस्प्लेय हो जाता है तो फ्रैन नेक्स टूर प्रै आपको देखाऊंगा कि इस तरह से इन इस्टेक्टर और डिपर्मेंट टेबुल क्लेट करके क्लास टेबल के साथ रिलेशन कर सकते हूँ तो फ्रें उम्मित कता हो कि मारा ये वीडियो पसंद है अगर पसंद है प्लिस लाइक शेक कोमेंट एंड मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक्यो फॉर वाचिंग